episode 129 की शुरुआत डेरन से होती है। वो सोशल साइट पर उन सारे क्रीम्स को देखती है जो उन्होंने अभी अभी जेरन को बेचे थे। तो ये सब देखकर डेरन बुलुत से कहती है, देखा तुमने? अरे तुम कैसे देखोगे? वो जेरन तुम्हारे क्रीम्स को 50% ज़्यादा दामों पर इंटरनेट पर बेच रही है और कितना प्रॉफिट कमा रही है। तो बुलुत कहता है, ऐसा नहीं हो सकता। तो डेरन कहती है, तुम पागल हो क्या? मुझे तो लगता है तुम किसी दूसरे प्लेनेट से आए हो। ऐसा कहकर डेरन वहां से चली जाती है। फिर सीन मिल्की वे पर शिफ्ट होता है। वो डब्बा लेकर Sanem से मिलने आ जाती है। इतने में ही एमरे को फोन आता है तो मिल्की वे उसे छिप कर सुनती है। तो एमरे फोन पर कहता है, हाँ वह लायला थी, मैं उसके फैमिली के साथ रह रहा हूँ। तो ये सब सुनकर मिल्की वे का शक और भी पक्का हो जाता है, पर वो ग्लास गिरा देती है तो एमरे उसे वहां देखकर झट से फोन कट कर देता है और मिल्की वे से कहता है, दोस्त का कॉल था। ऐसा कहकर एमरे वहां से चला जाता है। तो उसके जाते ही मिल्की वे सबको ड्रिंक सर्व करती है और वहां से गुस्से में चली जाती है। फिर सीन मूजो पर शिफ्ट होता है। वो डेरन से कहता है, हमें जॉब मिल गया, हम हार्डवेयर स्टोर के लिए एडवर्टाइजमेंट बना रहे हैं। तो डेरन कहती है, क्या ये सच है? तो मुजो कहता है, यार मैं इस औरत के साथ काम नहीं कर सकता। तो जेजे कहता है, हाँ हम ये काम कर रहे हैं मिस डेरन। फिर वो सब वहां से चले जाते हैं। फिर सीन Sanem पर शिफ्ट होता है। वो जान के लिए डब्बा लाती है तो जान उसे thanks कहता है, पर Sanem वो जान को फिर से उल्लू की तरह घूरने लग जाती है। तो जान भी उसे देखने लगता है और कहता है, यहाँ किचन नहीं है वरना मैं तुम्हारे लिए चाय बनाता था। तो Sanem कहती है, मैंने चाय पीना छोड़ दिया है। ऐसा कहकर Sanem वहां से चली जाती है। फिर सीन मिस्टर अजीज पर शिफ्ट होता है। वो सबको हॉल में बुलाकर कहते हैं, फिक्री हरी का एक सोशल प्रोजेक्ट कर रही है, एसोसिएशन Sanem को अवार्ड देने वाला है, इसलिए मैंने अपने एक दोस्त को बुलाया है यूके से, जो सभी आर्टिस्ट का एक बुकलेट बनाएगा और हम उसे रिप्रेजेंट करेंगे। तो ये गीत कहता है, आपने चेंजेस के बारे में मुझे एडवांस में नहीं बताया मिस्टर अजीज़। तो मिस्टर अजीज़ कहते हैं, ओके तुमने अभी सुन लिया है ना, अभी जितनी भी इनकम होगी हम उसे डोनेट करेंगे। तो Sanem कहती है, पर हमारी टीम काफ़ी छोटी है। तो मिस्टर अजीज़ कहते हैं, मैं वो सब संभाल लूँगा, मेहरबान कॉस्ट्यूम डिज़ाइनर है और जान वो Sanem की फ़ोटोज़ ले लेगा। तो ये सुनकर रूम में सन्नाटा छा जाता है। तो जान कहता है, Sanem को अनकंफर्टेबल फील होगा डैड, मैं ऐसा नहीं कर सकता। तो जे जे बात को संभालते हुए कहता है, अरे क्यों नहीं, जान ने पहले भी Sanem की फ़ोटोज़ ली है, ये काफ़ी आम बात है Sanem के लिए।
तो Sanem हाँ करके वहाँ से चली जाती है। फिर सब वहाँ से चले जाते हैं। सबके जाने के बाद एमरे मिस्टर अजीज से कहता है,
डैड आपने मोम से बात की? तो जान कहता है, उनका कहना है कि अगर मेहरबान नहीं होती तो हम सब एक साथ होते डैड।
तो मिस्टर अजीज कहते हैं,
देखो जान, मैंने तुम्हारी माँ को कभी धोखा नहीं दिया। मैं तो मेहरबान से पहले से ही प्यार करता था। तुम्हारी माँ तो मेरी लाइफ में बाद में आई, वो मेहरबान की दोस्त थी। मेहरबान और मेरा ब्रेकअप हो गया, सब कुछ जानते हुए भी हुमा ने मुझसे शादी की, पर जलन और नफरत के कारण हमारा रिश्ता टूट गया।
फिर सीन डेरन पर शिफ्ट होता है। वो जान से कहती है, तुम अब जल्दी जल्दी Sanem के फोटोज क्लिक कर लो। तो इगित कहता है,
हम ये स्टूडियो में करेंगे।
तो Sanem कहती है, नहीं ये आउटडोर होगा। तो इगित कहता है,
Sanem उन्हें कुछ रियल लाइफ चीज़ें चाहिए, इसीलिए तुम्हें उनको तुम्हारे परफ्यूम के बारे में भी बताना पड़ेगा।
तो जान कहता है,
मुझे नहीं लगता Sanem को किसी को भी अपने परफ्यूम के बारे में बताना पसंद आएगा।
तो Sanem कहती है, नहीं वो मेरा परफ्यूम है, मैं उसके बारे में किसी को कुछ नहीं बताऊंगी। इनफैक्ट हमें उन्हें एल्बाट्रोस के बारे में बताना चाहिए। वो मर जाता है और फिर वो खुद को कैसे अपनी राख से जिंदा करता है। वो वाइल्ड है और उसे फ्रीडम बहुत ही पसंद है, वो अकेला ही उड़ना चाहता है। तो ये सुनकर जान समझ जाता है कि Sanem ये मुझे बोल रही है, इसलिए वो नाराज़ होकर वहाँ से चला जाता है। फिर सीन हुमा पर शिफ्ट होता है। उससे मिलने अजीज आते हैं और वहाँ Sanem के मैगजीन को देखकर हुमा से पूछते हैं,
क्या तुम Sanem की सीक्रेट फॉलोअर हो? तो हुमा कहती है, वो लड़की वो तो कुछ भी डिजर्व नहीं करती, पता नहीं उसे किस बात की फेम मिल रही है। उसने इस नॉवेल में हमारे बेटे का इस्तेमाल किया है और इसे वो प्यार की कहानी बता रही है।
तो अजीज कहते हैं,
ये उसकी कहानी है, उसने अपने लिए कुछ भी नहीं किया।
तो हुमा कहती है,
उसके कारण मेरे दोनों बेटे अलग हो गए, जान चला गया और हमारी कंपनी डूब गई, हमारी मार्केट में रेपुटेशन नहीं रही।
तो अजीज कहते हैं,
और ये हुआ है Sanem के वजह से। कैसी बात कर रही हो तुम? तुम उस कंपनी के 50% शेयर्स की होल्डर थी, तुमने ये सब किया है।
तो हुमा कहती है,
तुम चले गए अजीज, इसलिए ये सब हुआ।
तो अजीज कहते हैं, मिस हुमा के साथ ये कॉन्वर्सेशन कहाँ ख़त्म होगा ये मैं अच्छे से जानता हूँ, इसीलिए मैं जा रहा हूँ। तो हुमा कहती है,
एक मिनट अजीज, तुम अपने दोनों बेटों को लेकर प्लीज़ यहाँ से चले जाओ, उस Sanem के फार्म पर मत रुको, वरना वो लड़की फिर से हमारे बेटे को बर्बाद कर देगी।
तो अजीज कहते हैं,
बर्बाद?
अगर तुम्हारा बेटा उससे और दूर रहा तो वो वैसे भी और बर्बाद हो जाएगा। तुम समझते क्यों नहीं? इसे प्यार कहते हैं। और खबरदार मेरे बेटे के मामले में टांग अड़ाई तो मुझसे बुरा कोई नहीं होगा, समझी तुम?
ऐसा कहकर अजीज वहां से चले जाते हैं। फिर सीन Sanem की फैमिली पर शिफ्ट होता है, जहां सब डिनर कर रहे होते हैं। तो इतने में ही एमरे को कॉल आता है तो वो भागकर किचन में चला जाता है। तो मिल्की बेबी उसके पीछे जाकर उसकी बातें सुनती है। तो एमरे फोन पर कहता है,
तुम कितने सुंदर हो, कसम से मैं तुमसे कल मिलना चाहता हूँ।
ऐसा कहकर एमरे फोन रख देता है। तो ये सुनकर मिल्की बे निहात पापा से आकर कहती है, चलो मुझे तुमसे अर्जेंट में बात करनी है निहात। ऐसा कहकर मिल्की बे निहात पापा को लेकर चली जाती है। फिर सीन Sanem पर शिफ्ट होता है। वो हार्बर पर बैठकर अपनी दवाई लेती है और बॉटल में एक मैसेज लिखकर उस बॉटल को पानी में फेंक देती है। तो जान ये देख लेता है और उसे Sanem को बीमार देखकर बहुत दुख होता है। फिर वो Sanem के पास जाकर कहता है,
तुम टैबलेट ले रही हो?
तो Sanem कहती है, हाँ, जब आप यहाँ नहीं थे तब बहुत कुछ हुआ था। तो जान कहता है,
I am sorry Sanem, मैं इमेजिन भी नहीं कर सकता कि तुम क्लिनिक में जी रही हो।
तो Sanem कहती है, आपको इसके लिए माफ़ी मांगने की कोई ज़रूरत नहीं है, ये मैंने डिसाइड किया था और वैसे भी आप यहाँ मेरे लिए नहीं आए हैं।
तो जान कहता है, Sanem तुमने मुझे जाने के लिए कहा था, अगर तुम मुझ पर भरोसा करती तो ऐसा कुछ नहीं होता।
तो Sanem कहती है, आप गए क्योंकि आप मुझसे प्यार नहीं करते थे। ऐसा कहकर Sanem वहाँ से चली जाती है। फिर सीन मिल्की बे पर शिफ्ट होता है। वो निहात पापा को लेकर मेलिहात के दुकान में जाती है और कहती है, एमरे को प्यार हो गया है, मैंने खुद अपने कानों से सुना। तो मेलिहात कहती है,
हे ऊपर वाले, ये क्या हो गया?
ऐसा कहकर वो एमरे का क्रेडिट कार्ड बिल खोलकर देखते हैं तो उसमें उनको एक नेकलेस का बिल दिखता है। तो वो समझ जाते हैं कि एमरे ने ज़रूर किसी लड़की को नेकलेस दिया है। फिर सीन सुबह के नाश्ते पर शिफ्ट होता है, जहां एमरे को फिर से कॉल आता है। तो मिल्की बे उसे कहती है, उठा लो उठा लो बेटा। तो एमरे उनके सामने फ़ोन नहीं उठाता है और वहां से चला जाता है। तो वो भी उसके पीछे पीछे चले जाते हैं। फिर सीन Sanem पर शिफ्ट होता है। वो चिकन से बातें करती है कि जान यहाँ मेरे लिए नहीं आए हैं। तो ये सब जेजे सुन लेता है और डेनिस को जाकर बताता है और कहता है,
तुमने Sanem को मुझसे दूर किया, इसीलिए वो चिकन से बात कर रही है।
तो डेनिस कहती है, अब हम क्या करें जेजे? तो जेजे कहता है,
हम डांस थेरेपी करेंगे, इससे Sanem ठीक हो जाएगी।
ऐसा कहकर जेजे और डेनिस डांस करने लगते हैं। फिर Sanem भी वहां आ जाती है और फिर मूजो और डेरन भी उन्हें ज्वाइन करते हैं। फिर मेहरबान भी वहां आकर डांस करने लगती है। फिर मोजो को कस्टमर का कॉल आता है तो वो जेजे के साथ चला जाता है। फिर डेरन को लगता है कि कोई आया है तो वो पीछे मुड़कर देखती है तो उसे बुलुत नजर आता है। तो वो कहती है, ये आदमी बुलुत, ये काफ़ी हैंडसम है।
पर मुझे उससे परेशानी होती है। तो Sanem भी पलटती है और कहती है, मेरे हिसाब से जान ज़्यादा हैंडसम है। तो मेहरबान भी अजीज़ के ओर पलटती है और कहती है, मेरा वाला बुढ़ा ज़्यादा हैंडसम है, बाय मैं उसके पास जा रही हूँ। फिर डेनिस वो भी मूजो के ओर पलटती है और कहती है, मेरे मायने में मूजो का आईक्यू बहुत ही अच्छा है, इसलिए वो ही सबसे ज़्यादा हैंडसम है। तो डेनिन कहती है, क्या कहा मूजो, कुछ भी, वैसे Sanem आज शूटिंग है, चलो रेडी हो जाओ। तो Sanem वहाँ से चली जाती है। फिर सीन एमरे पर शिफ्ट होता है। वो रेस्टोरेंट में एक लड़की से मिलता है और उसे ज्वेलरी दिखाता है। तो मिल्की भी और निहात पापा उसका वीडियो बना लेते हैं और झट से वहाँ से निकल जाते हैं। तो अब आगे क्या होगा? क्या एमरे का सच में अफेयर चल रहा है? आगे क्या होगा जानने के लिए बने रहिए मेरे चैनल deewane hai hum पर। जल्द मुलाकात होगी अगले एपिसोड में।
लाइक शेयर सब्सक्राइब कर दो, अच्छे लगे हम तो, मानो इतनी सी बात, दीवाने हो तुम तो। लाइक शेयर सब्सक्राइब कर दो, अच्छे लगे हम तो, मानो इतनी सी बात, दीवाने हो तुम तो। अलविदा दीवानों, जल्द मुलाकात होगी अगले एपिसोड में।